चेन्नई हवाई अड्डे पर सीमा शुल्क हवाई खुफिया इकाई ने बुधवार को तस्करों द्वारा तस्करी के एक और प्रयास को विफल कर दिया और मस्कट ओमान से आए दो यात्रियों को पकड़ लिया गया। अधिकारियों ने कहा कि चेन्नई के सीमा शुल्क अधिकारियों ने मस्कट से आए दो यात्रियों को रोका और 1.33 करोड़ रुपए के मूल्य की तीन किलोग्राम सोने की पट्टियाँ जब्त की हैं। एक आधिकारिक बयान में कहा गया कि उनसे सामान की तलाशी लेने पर उनके ट्रॉली सूटकेस के बाहरी अस्तर में छुपाए गए 1.33 करोड़ रुपए के मूल्य के 3 किलोग्राम वजन के सोने के स्ट्रिप्स को सीमा शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के तहत जब्त कर लिया गया है। अधिकारियों ने बताया कि दोनों यात्रियों को गिरफ्तार कर लिया गया। आगे के विवरण की प्रतीक्षा है। इससे पहले चेन्नई हवाई अड्डे पर सीमा शुल्क अधिकारियों ने एक करोड़ बीस लाख रुपए का मूल्य का दो पॉइंट सात सौ छियासठ किलोग्राम का सोना जब्त किया था। मामले के सिलसिले में दो पुरुष यात्रियों को गिरफ्तार कर लिया गया था और वे दुबई और कोलंबो से आए थे। जब्त किया गया सोना अंडरगारमेंट्स में सोने के पेस्ट के रूप में सिला हुआ था। तस्करों द्वारा सोने के छुपाए जाने की इस वीडियो को देखकर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट में भी राय जरूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।